भारतीय संविधान के महत्वपूर्ण प्रश्न हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। दस क्वेश्चन होंगे, प्रत्येक क्वेश्चन में स्पेशल उसका एक्सप्लेनेशन होगा, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। इस पंद्रह बीस मिनट की वीडियो में लगभग पचास क्वेश्चन, दस क्वेश्चन तो हैं, लेकिन प्रत्येक क्वेश्चन के एक्सप्लेनेशन में एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन आपके छुपे हुए हैं। आप यहाँ पर जितने भी इम्पोर्टेंट पॉइंट मैं बताऊँ उतने नोट करते जाइएगा। तो हम हमारा पहला क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, पहले हम यहाँ पर ब्रुश की स्याही यहाँ पर चेंज कर लेते हैं और इसको शुरू करते हैं। मंडल कमीशन, मंडल कमीशन किसकी सरकार में बैठाया गया था? बैठाया गया था मतलब है नियुक्त किया गया था। पहला ऑप्शन है इंदिरा गांधी, दूसरा मोरारजी देसाई, तीसरा राजीव गांधी और चौथा बीपी सिंह। देखो मंडल कमीशन के बारे में आपको मैं पहले कुछ बता देता हूँ। जो मंडल कमीशन है वो ओबीसी के सत्ताईस पर परसेंट आरक्षण से संबंधित है। जो ओबीसी को सत्ताईस परसेंट आरक्षण की सिफारिश किसने की थी? मंडल कमीशन ने की थी। ठीक है, अब ये आया किसकी गवर्नमेंट में था? ये आया था मोरारजी देसाई की गवर्नमेंट की सरकार में इसको नियुक्त किया गया था। ठीक है, तो कितनी बात इंपॉर्टेंट हो गई, मंडल कमीशन का संबंध किससे है? ओबीसी के सत्ताईस परसेंट आरक्षण से। आया किसकी गवर्नमेंट में था? मोरारजी देसाई की सरकार में। ठीक है, अब चलते हैं हम इसके एक्सप्लेनेशन की तरफ। इसमें क्या क्या एक्सप्लेनेशन यहाँ पर दे रखा है, यहाँ पर दे रखा है कौन कौन से एक्सप्लेनेशन, उसको देखते हैं। इसमें करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन, यानी कि बी ऑप्शन हमने लगाया था। मोरारजी देसाई की सरकार में मंडल कमीशन की रिपोर्ट आई थी या मंडल कमीशन नियुक्त किया गया था। मंडल कमीशन को मोरारजी देसाई की सरकार में नियुक्त किया गया। इसमें ओबीसी के लिए सत्ताईस परसेंट आरक्षण का प्रस्ताव था। तो आपको तीन बात नोट करनी है। मंडल कमीशन किससे संबंधित है? सत्ताईस परसेंट आरक्षण है। किसकी सरकार में आया था? मोरारजी देसाई की सरकार में। और तीसरा क्वेश्चन पूछ सकता है, ओबीसी को जो आरक्षण दिया गया था वो किसकी सरकार में दिया गया था? मोरारजी देसाई की सरकार में। तो I hope आपको इस क्वेश्चन की जो एक्सप्लेनेशन है वो अच्छी लगी होगी। और चैनल पे यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हमारे इस चैनल पे ऐसी ही वीडियो आपको मिलती रहेंगी आपके टॉपिक से रिलेटेड, जो आने वाले एग्जाम, चाहे वो स्टेट का हो, सेंट्रल लेवल का हो, ईपीएससी, यूपीपीएससी और SSC, UP, UP triple SC, other state के एग्जाम सभी के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है, तो हमारे चैनल पर बने रहिएगा। चलिए चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और आपको मैं बता दूं, आप डेली एक टारगेट फिक्स करिए और उस टारगेट को अचीव करने में पूरा दिन लगा दीजिए, आपकी तैयारी अपने आप ही ठीक हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है, हर पाँच साल में राज्य के वित्तीय संबंधों के लिए क्या नियुक्त किया गया है, जाता है। इन्होंने कहा है, देखो क्वेश्चन को समझिएगा पहले, उसकी लैंग्वेज। यहाँ पर मैं कुछ ऐसे अटपटे क्वेश्चन लेके आया हूँ जो आन जो एग्जाम में अधिकतर गलत हो जाते हैं, एग्जाम ओरिएंटेड रखे हुए मिलते हैं। पाँच साल में देखो वित्तीय संबंधों की बात कर रहा है ये, किसकी, राज्य की। तो इसका मतलब सीधा मतलब है इस वित्तीय संबंध कौन देखा, वित्त आयोग। तो हर पाँच साल में कौन राज्य की वित्तीय संबंधों की देखने के लिए कौन नियुक्त किया जाता है, वित्त आयोग को नियुक्त किया जाता है। अब हम पढ़ लेते हैं इसकी एक्सप्लेनेशन, यानी कि ए ऑप्शन हमारा करेक्ट यहाँ पर हो जाएगा। हम चलते हैं क्वेश्चन की एक्सप्लेनेशन की तरफ। ये मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक्सप्लेनेशन, जिससे कि आपकी कुछ एडवांस तैयारी हो, एग्जामिनर से आगे आप पहुँच सकें। जहाँ तक एग्जाम सो, एग्जामिनर सोचता है, अब हमें वहाँ से आगे ही सोच कर चलना है, तभी हमारा एग्जाम ठीक जाएगा। तो यहाँ पर हर पाँच साल में वित्तीय संबंधों के सुधार के लिए क्या नियुक्त किया जाता है, वित्त आयोग नियुक्त किया जाता है। अब हम यहाँ वित्त आयोग के बारे में पढ़ लेते हैं। वित्त आयोग का जो उल्लेख है वो अनुच्छेद 280 में है। सबसे पहले तो आप ये नोट कीजिएगा, यानी कि अनुच्छेद 280 का संबंध किससे है, वित्त आयोग से संबंधित है। ठीक है, पहला, अब आते हैं, पहला वित्त आयोग उन्नीस सौ इक्यावन में नियुक्त किया गया था। तो दो बात नोट कर लेना, पहला तो वित्त आयोग कौन से अनुच्छेद में, दो सौ अनु, दो सौ अस्सी में। पहला वित्त आयोग उन्नीस सौ इक्यानवे, इक्यावन में नियुक्त किया गया था। ठीक है, इस आयोग को केंद्र और राज्य के बीच वित्तीय संबंधों को परिभाषित करने के लिए नियुक्त किया गया था। ध्यान रखना, इसका काम क्या है, वित्तीय संबंधों को परिभाषित करना। किस किस के बीच, केंद्र और राज्य सरकार के बीच में वित्तीय संबंधों को परिभाषित करता है। तो पहला ध्यान रखना, वित्तीय संबंधों को कौन परिभाषित करता है केंद्र और राज्य के बीच, वित्त आयोग। कौन से अनुच्छेद में, दो सौ अस्सी में है। और पहला वित्त आयोग कब नियुक्त किया गया था, उन्नीस सौ इक्यावन में नियुक्त किया गया था। अब चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस कमीशन ने भारत सरकार, भारत सरकार अधिनियम, निम्नलिखित में से किस कमीशन ने भारत सरकार, यहाँ पर लिख लेना छूट गया है ये, अधिनियम, अधिनियम उन्नीस, भारत सरकार अधिनियम की सिफारिश की थी। ये देखो, ठीक है, तो भारत सरकार अधिनियम की सिफारिश जो की थी वो साइमन कमीशन ने की थी। अब हम चलते हैं इसके एक्सप्लेनेशन की तरफ। इसकी एक्सप्लेनेशन से आपको ये पूरा क्वेश्चन समझ में आ जाएगा, क्वेश्चन क्या कहना चाहता है। क्वेश्चन था कि जो कमीशन था भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस, उसको किस कमीशन की रिपोर्ट ने, किसने इसकी सिफारिश करी थी। तो जो साइमन कमीशन था, जो कि कब आया था, उन्नीस सौ सत्ताईस में नियुक्त किया गया था। और भारत कब आया था? देखो इसमें दो तरह के क्वेश्चन पूछता है साइमन कमीशन के बारे में। पहला पूछता है ये कब नियुक्त किया गया था, इसमें तो ये नियुक्त किया गया, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन पूछता है ये भारत कब आया था, तो इस भारत में आया था 1928 में, एक साल बाद। लाला लाजपत राय की इसी में इसी का विरोध किया था लाला लाजपत राय ने, तो उन पर जो लाठियां बरसाई गई थी इसी के खिलाफ उन्होंने आंदोलन करा था, तभी उन पर जो है अंग्रेजों ने कार्रवाई की थी, ठीक है। तो साइमन कमीशन ने किसकी सिफारिश की थी? भारत सरकार अधिनियम 1919 की। उसमें क्या था? द्विशासन पद्धति में बदलाव की सिफारिश की थी इसने। इसने क्या की थी? जो द्विशासन पद्धति है उसमें बदलाव की सिफारिश की थी साइमन कमीशन ने, ठीक है। अब चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, अब इसमें देखो यूनाइटेड नेशन में बड़े देशों द्वारा वीटो पावर का जो निर्णय लिया गया था किस समझौते में लिया गया था? डनबार्टन ऑक्स सम्मेलन में। उनको वीटो पावर यूज करने का जो समझौता हुआ था वो डनबार्टन ऑक्स सम्मेलन में हुआ था, यूनाइटेड नेशन में, ठीक है। अब चलते हैं हम इसके एक्सप्लेनेशन पढ़ लेते हैं। डनबार्टन ऑक्स सम्मेलन इसका करेक्ट आंसर है। यूनाइटेड नेशन ने बड़े में बड़े देशों द्वारा वीटो पावर का निर्णय डनबार्टन ऑक्स सम्मेलन में किया गया था। अब चलते हैं हम इसके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है हमारा, भारत के संविधान की व्याख्या। भारत के संविधान की व्याख्या करने के लिए अंतिम प्राधिकरण कौन सा है? भारत के संविधान की व्याख्या, यहाँ पर देखो संविधान एक होती है, संविधान की व्याख्या कौन करता है, क्वेश्चन बनता है, ठीक है। यहाँ पर क्वेश्चन दो बनते हैं, एक बनता है संविधान का निर्माण, ठीक है। अब आपको मैं बता दूं, देखो संविधान की जो व्याख्या करेगा, ये हो गया निर्माण और ये है वही व्याख्या, ठीक है। तो व्याख्या की व्याख्या करता है सुप्रीम कोर्ट, कोर्ट करता है चाहे वो कोई सा हो, ठीक है। अब निर्माण करती है संसद, इस बात को आपको ध्यान में रखना होगा। अब इन्होंने क्या पूछा है, व्याख्या करने के लिए अंतिम प्राधिकरण पूछ रहा है, तो अंतिम प्राधिकरण कौन सा होगा हमारा? सुप्रीम कोर्ट इसकी व्याख्या करता है। तो सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा हो जाएगा, यानी कि सुप्रीम कोर्ट हमारा करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित देशों में क्या भारतीय संविधान के शासनादेश पर नहीं बनाया गया? निम्नलिखित में क्या, ये पूछ रहा है, निम्नलिखित में से ऐसा क्या है जो भारतीय संविधान के शासनादेश पर नहीं बनाया गया? चुनाव आयोग, नीति आयोग, वित्त आयोग और अंतर्राज्यीय परिषद आयोग। तो देखो ये जो नीति आयोग है इसका कहीं भी इसका जिक्र संविधान में नहीं है, ठीक है। तो ये संविधान के शासनादेश यानी कि संविधान के आदेश के अकॉर्डिंग इसको नहीं बनाया गया है। देखो चुनाव आयोग की बात करें तो ये 324 में हो जाता है। वित्त आयोग हमने अभी पढ़ा है 280 अनुच्छेद में हो जाता है। तो इस प्रकार, लेकिन नीति आयोग की व्याख्या यहाँ पर कहीं पर भी संविधान में नहीं है, ये बाद में बनाया गया है। तो नीति आयोग हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलते हैं हम अपने सातवें क्वेश्चन की तरफ। एक एक क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कोई भी क्वेश्चन आप स्किप करके नहीं जाइएगा, इसमें कोई भी क्वेश्चन टपक सकता है। क्वेश्चन नहीं आएगा तो उसका एक्सप्लेनेशन में से दो या तीन क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेंगे, इसीलिए मैंने एक्सप्लेनेशन वहाँ पर रखा है, जिससे अगर क्वेश्चन नहीं आता है तो एक्सप्लेनेशन से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आपका बने। राष्ट्रपति द्वारा अध्यादेश जारी किया जाता है जब, कब जारी किया जाता है? देखो अध्यादेश का क्वेश्चन है, पूछ रहा अध्यादेश कब जारी करेगा। राष्ट्रपति को लगता है कि अध्यादेश जारी किया जाना चाहिए जब उच्चतम न्यायालय राष्ट्रपति को परामर्श देता है, गलत है। जब मंत्री परिषद राष्ट्रपति को परामर्श देती है, जब संसद का कोई सदन प्रस्ताव पारित करता है। तो इसका क्या करते हैं हम, जब मंत्री परिषद राष्ट्रपति को, इसमें देख लेते हैं इसका एक्सप्लेनेशन। जब मंत्री परिषद क्या करती है, राष्ट्रपति को परामर्श देती है, तभी क्या करेगा, अध्यादेश जारी करेगा। अब देखो अध्यादेश के बारे में मैं आपको बता देता हूँ, ये अध्यादेश कब जारी किया जाता है। जैसे अब ऐसे समझ लीजिए, हमारे सत्र तीन होते हैं, ठीक है, सत्र तीन होते हैं, तीन सत्र हो गए। अब एक तो चलेगा फेब से मई तक, अब जून की छुट्टी, एक चलेगा जुलाई से सितंबर, अब एक चलेगा नवंबर टू दिसंबर। अब बीच में जो गैप बचा जनवरी और यहाँ पर जून और यहाँ पर सितंबर और अक्टूबर। अगर कोई भी इमरजेंसी आ जाती है किसी भी कानून को बनाने के लिए तो संसद तो तभी पारित करेगी जब सत्र चालू होगा। तो इस बीच में संविधान बनाने के लिए, कानून बनाने के लिए राष्ट्रपति को शक्ति दी गई कि आप अगर संसद का सत्र नहीं हो तो आप जो भी चाहते हैं, जिस कानून बना चाहते हैं उसको ला सकते हैं, लागू कर सकते हैं। किसके अकॉर्डिंग, अध्यादेश के अकॉर्डिंग उसको कानून बना सकते हैं। परंतु इसको क्या होगा, छः महीने जैसे ही तुम्हारी संसद चालू होगा उसको पारित करना पड़ेगा।
तो यहाँ पर जब मंत्रिपरिषद राष्ट्रपति को क्या देगी, परामर्श देती है, तब उसके बाद में वो अध्यादेश जारी कर देता है। तो आई होप आपको ये इस क्वेश्चन की एक्सप्लेनेशन समझ में आई होगी। तीन सत्र मैंने बताए दिए, तीनों सत्र मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो इसका आंसर सी हो जाता है। अगले क्वेश्चन की हम चल तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है भाई दोस्तों, देखते हैं अगला क्वेश्चन की तरफ हम आ चुके हैं। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक किसके लेखपाल के रूप में कार्य करते हैं? इन्होंने कहा जो नियंत्रक महालेखा परीक्षक होता है वो किसके लेखपाल के रूप में कार्य करता है? तो देखो ये केंद्र और राज्य दोनों सरकारों के लेखपाल के रूप में कार्य करता है, ठीक है। अब चलते हैं हम इसके एक्सप्लेनेशन की तरफ। देखो इसका एक्सप्लेनेशन, इसका सी आंसर बिल्कुल करेक्ट है कि जो हमारा नियंत्रक महालेखा परीक्षक होता है वो केंद्र और राज्य सरकार के लेखपाल के रूप में कार्य करता है। अगला है हमारा राष्ट्रीय पंचांग से है। क्या है क्वेश्चन? भारत का राष्ट्रीय पंचांग कब अपनाया गया था? भारत का राष्ट्रीय पंचांग कब अपनाया गया? 1948 में, उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ पचपन में, उन्नीस सौ सत्तावन में। तो उन्नीस सौ सत्तावन यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर डी ऑप्शन सही है, जो कि हमारा राष्ट्रीय पंचांग किससे संबंधित है? ये शक संवत, शक संवत से क्या है, पर डिपेंडेंट है, ठीक है। और इसका जो नया साल आता है वो 22 मार्च को आता है साधारण वर्ष में, और 23 मार्च को आता है लीप वर्ष में। आपको ध्यान में रखना होगा, क्वेश्चन कभी-कभी पूछ लेता है। पढ़ लेते हैं इसकी एक्सप्लेनेशन क्या है। एक्सप्लेनेशन में लिखा हुआ भारत का राष्ट्रीय पंचांग शक संबंधित, शक संवत पर आधारित है, ठीक है। किस पे पूछता है एग्जाम में, भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर किस संवत पर आधारित है? विक्रम संवत, शक संवत, दोनों या गुप्त संवत, इस तरीके से तीन चार ऑप्शन होंगे। तो आपका शक संवत जो होगा वो बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। और ये 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को शक पंचांग को ग्रेगरियन कैलेंडर के साथ राष्ट्रीय पंचांग के रूप में क्या किया गया था, अपनाया गया था, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं उन्नीस सौ सत्तावन में कितने को, 22 मार्च को। और 22 मार्च को ये क्या होता है, इसका नया साल शुरू होता है हमारे, ठीक है। हमारा नया साल 22 मार्च को शुरू होता है। साधारण वर्ष की बात चल रही है, पूछ सकता है साधारण वर्ष में जो शक संवत हमारा राष्ट्रीय पंचांग है उसका नव वर्ष कब शुरू होता है, 22 मार्च को। और जबकि लीप वर्ष में ये कब शुरू होता है, 23 मार्च को शुरू होता है। देखो यहाँ पर एक्सप्लेनेशन में लिख रखा है ये कब शुरू होता है।
बाईस मार्च को इसका नया साल, जबकि लीप वर्ष में इक्कीस मार्च को मिलता है। अब चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा क्या हो जाता है भाई, देखते हैं। किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन, किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन कितने समय के लिए लगाया जाता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आने वाले एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कभी भी ये आ सकता है। यहाँ पर बात की गई है राष्ट्रपति शासन। अब राष्ट्रपति शासन पता होना चाहिए, राष्ट्रपति शासन कितने प्रकार के होते हैं। राष्ट्रपति शासन बेसिकली तीन प्रकार के होते हैं। कितने? तीन प्रकार के। कौन कौन से अनुच्छेद? अनुच्छेद पूछता तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ। ठीक है, तो ये तीन हमारे क्या हो गए, राष्ट्रपति शासन हो गए, वो आपातकाल हो गए तीन प्रकार के। सॉरी, राष्ट्रपति शासन अलग होता है और ये तीन प्रकार के आपातकाल हैं। ठीक है, राष्ट्रपति शासन, इमरजेंसी और वित्तीय आपातकाल। तो अब हम यहाँ पर इसकी पढ़ लेते हैं। इन्होंने पूछा है, देखो इस क्वेश्चन में इन्होंने दस क्वेश्चन में पूछा है किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन कितने समय के लिए लगाया जाता है। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन है राष्ट्रपति शासन से रिलेटेड है। अब राष्ट्रपति शासन जो है कितने समय के लिए लगाया जाता है? छः माह के लिए लगाया जाता है। तो बी ऑप्शन यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब इसके एक्सप्लेनेशन की तरफ चलते हैं। एक्सप्लेनेशन क्या है? भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में, तीन सौ छप्पन में क्या है? राष्ट्रपति शासन से रिलेटेड है। किससे? राष्ट्रपति शासन। राष्ट्रपति के अनुसार राष्ट्रपति राज्यपाल की रिपोर्ट के आधार पर या राज्य सरकार के संविधान के मुताबिक कार्य न करने पर राष्ट्रपति शासन लगा सकते हैं। राष्ट्रपति शासन मुख्य रूप से छः माह तक लगाया जाता है, लेकिन आवश्यकता बढ़ने पर इसे अधिकतम एक वर्ष तक लगाया जा सकता है। देखो एक एक पॉइंट यहाँ पर इम्पोर्टेंट है। जो राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है वो तीन सौ छप्पन के अकॉर्डिंग लगाया जाता था। अब कब लगाएगा राष्ट्रपति? एक तो राष्ट्रपति राज्यपाल की रिपोर्ट के आधार पर लगाएगा, दूसरा जब राज्य सरकार संविधान या कानून के अनुसार कार्य न कर रही होगी तब लगाएगा, कानून की अवहेलना कर रहा होगा तब लगाएगा। तो लगाएगा कितने समय को? छः माह के लिए, लेकिन बाद में जब आवश्यकता पड़ेगी तो एक वर्ष तक इसको बढ़ाया जा सकता है। अब दस क्वेश्चन हमारे यहाँ पर हो गए हैं, बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, आप इनको देखकर रीड करके जाइएगा, देख लेना। इसकी पीडीएफ में डिस्क्रिप्शन लिंक में प्रोवाइड करा दूंगा, आप वहां पर जाकर इसको डाउनलोड कर लें। यदि चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए, जिससे ये कंटेंट सभी के पास पहुंचे, और बेल आइकॉन को प्रेस करके ऑल पे सेलेक्ट कर दीजिए। मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंचे। और मैं आपसे एक बार और कह देता हूं, सुबह उठ के आप एक गोल बनाइए और उसको अचीव करने में पूरा दिन लगा दीजिए, आपका दिन अपने आप ही ठीक हो जाएगा। चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।